तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं beef recipe, वो भी बहुत इजी तरीके से। तो आप सब देख सकते हैं यहाँ पे एकदम फ्रेश जो है गोश्त है और इसको हम क्या किए हैं कि कट कर लिए हैं। इसको मीडियम शेप में आपको कट कर लेना है और कट करके इसको अच्छे से वॉश कर लेना है। आप देख सकते हैं इसको कट करके हम एकदम फ्रेश कर चुके हैं और फ्रेश करने के बाद ये जो है वन के जी है, हमारा बीफ जो है वन के जी है। अब और ये जो है ढाई सौ ग्राम प्याज है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको प्याज को हम मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर चुके हैं। अब हम चलते हैं आपको बनाने का प्रोसेस बताते हैं। बहुत ही इजी है दोस्तों। तो यहाँ पे हम कुकर यूज़ करें क्योंकि कुकर में बहुत ही फास्ट बनता है। और इसमें 50 ग्राम सरसों का तेल ऐड किए हैं। जब ये हीट हो जाए तो इसमें हम ऐड करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं लाल मिर्च है और ये हरा ही है, बस कलर रेड है। दो तीन तेज़पात है और थोड़े से गरम मसाले खड़े हैं। टोटल हम एक साथ में ऐड कर देंगे इसको। जब ये पूरा ब्राउन हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे ये जो बीफ है ये, तो टोटल हम डायरेक्ट इसमें बघार देंगे। इसमें कोई ताम झाम की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ईजी है और बहुत ही कम समय में बनता है। फटाफट ये पंद्रह मिनट में तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको हम मिक्स कर लेंगे डालने के बाद। उसके बाद कटा हुआ प्याज जो है वो भी हम इसमें टोटल ऐड कर लेंगे। तो चलते हैं टोटल इसमें ऐड कर लेते हैं, उसके बाद इसको मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद कुछ मसाले हैं जो कि हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पे इसको दो मिनट तक फ्राई कर लेना है मिक्स करने के बाद। उसके बाद इसमें नमक स्वाद अनुसार और हल्दी एक चम्मच ऐड कर देंगे। हल्दी पाउडर जो है एक चम्मच हम ऐड कर दिए हैं। अब इसमें ये जो पेस्ट दिख रहा है इसमें है जीरा मिर्च, धनिया, लहसुन और अदरक, जो कि हम दो कली लहसुन लिए हैं, छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है, एक चम्मच धनिया और एक चम्मच जीरा मिर्च है, छोटा स्पून से। और इसको हम मिक्स कर लेंगे डालने के बाद। मिक्स करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है पकना शुरू हो चुका है। अब हम कर लेंगे यहाँ पे मीडियम फ्लेम, आपको हाई फ्लेम नहीं करना है, यहाँ पे मीडियम फ्लेम कर लेना है। और मीडियम फ्लेम करने के बाद इसको क्या करेंगे, हम कुकर को बंद कर लेंगे और फाइनली 10 मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे। 5 मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और 5 मिनट आपको हाई फ्लेम कर लेना है। 10 मिनट में आपको दो सीटी लगे, तीन सीटी लगे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको 10 मिनट पकाना है। उसके बाद चूल्हा को बंद कर लेंगे और बंद करने के बाद प्रेशर जब खुल जाए तो कुकर का ढक्कन हटाएंगे और आपको दिखाते हैं यहाँ पे। तो फाइनली 10 मिनट बाद हम हटा चुके हैं, आप देख सकते हैं ये जो है पूरा अच्छे से गल चुका है, यानी ये पक चुका है, ये गोश्त जो है एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अब इसको हम मिक्स करके दिखाते हैं आपको, यहाँ पे देख सकते हैं, दिखाते हैं। अभी इसमें क्या है कि इसमें थोड़ा सा सालन दिख रहा है। अब हम चूल्हा को ऑन करेंगे, इसका सालन जो है पूरा सुखा लेंगे, यानी इसको भून देंगे, क्योंकि भुना हुआ recipe जो है बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तो यहाँ पे चूल्हा को फिर से ऑन कर देते हैं और इसको भूनना शुरू करते हैं। तो फाइनली तीन मिनट में जो है पानी ये पूरा सूख चुकेगा और ये जो है पूरा एकदम भुना हुआ recipe तैयार होगा। ये बहुत ही ज़बरदस्त होता है और बहुत ही फास्ट बनता है। तो ऐसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही यूनिक बनता है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करें और खा करके बताइएगा कि बनाने के बाद कि इसका टेस्ट जो है बहुत ही लाजवाब होता है। एक बार आप अगर बना रहे हैं तो बार बार ऐसे सिंपल तरीके से आप खुद ब खुद बनाने लगेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन मिनट कंप्लीट होने तक ये जो है पूरा हमारा जो गोश्त है वो अच्छे से भुना जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा जो है अच्छे से भुना चुका है। हम चूल्हा को बंद करते हैं और चूल्हे से नीचे उतारते हैं और आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एकदम मस्त बना है, बहुत ही टेस्टी होता है ऐसे। अगर आपको सालन चाहिए तो सालन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये भुना हुआ recipe जो होता है बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो गर्मा गर्म चावल या पुलाव हो या पूरी के साथ या गर्मा गर्म रोटी के साथ तो बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो आप सबको किसके साथ गोश्त को खाना पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रोटी, चावल, गोश्त, पुलाव जो भी है। तो फाइनली दोस्तों हमारा beef recipe जो है कंप्लीट हो चुका है। तो आप सब कमेंट ज़रूर कीजिएगा और बताइएगा ज़रूर।